Hello friend, welcome to online free study. Friends, इसमें हम देखने वाले हैं The Hindu एडिटोरियल से निकले हुए कुछ वर्ड देखेंगे। और ये आज का न्यूज़पेपर था, उसमें जो एडिटोरियल था उसके आ, जो है वर्ड हैं, और ये जो वर्ड मैंने लिए हैं वो जो प्रीवियस ईयर, ऐसा लगेगा आपको कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी आए हुए हैं, ठीक है, क्योंकि वही क्वेश्चन, वही जो है मैंने वर्ड लिए हुए हैं, वही vocabulary ली हुई है जो एक्चुअल में इंपॉर्टेंट है और आए हुए हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करेंगे। और पिछले वीडियो में हमने पूछा था क्वैगमायर, ठीक है, तो क्वैगमायर का मतलब होता है दलदल, ठीक है, या फंसना या कीचड़, ठीक है, इसका मतलब, या फिर हम इसके अलग से जो है सेंस में हम इसे बात कर सकते हैं, किसी डेंजरस सिचुएशन में फंसना, ठीक है, कॉम्प्लिकेट होना, कॉम्प्लेक्स होना या डिफ़िकल्टी होना, ठीक है। ओके, इसके सिनोनिम ये आपको यहाँ पर लिखे हुए हैं, ये आप पढ़ सकते हैं। ये बहुत सारे सिनोनिम हैं इसके और बहुत सारे एंटोनिम भी बन जाते हैं, इसलिए मैंने आपको पिछले टाइम को क्वैगमायर पूछा था, ठीक है। चलिए पहला हमारा जो है वर्ड है आज का प्लिथ, ठीक है, प्लिथ या प्लाइट, ठीक है, हम वैसे इसको प्लाइट बोलेंगे। प्लाइट का मतलब होता है दुर्दशा होना, किसी भी स्थिति स्थिति का खराब होना, अवस्था जो होती है उसमें अवस्था खराब होना, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हम इसका एज इट इज़ वर्ड बोल सकते हैं डिफ़िकल्टी, क्या होना, डिफ़िकल्टी होना, ओके। इसके सिनोनिम बहुत सारे हैं, कंडीशन, एक कंडीशन बन जाना, ट्रबल करना, सिचुएशन या फिर डिलेमा, ठीक है। ये एक नया वर्ड आपको लग, लगता लग, लग सकता है, ये है डिलेमा, ठीक है। ये वर्ड आप ध्यान रखिएगा, डिलेमा इंपॉर्टेंट वर्ड है, आ सकता है आगे। आगे अगला देखेंगे, इसके एंटोनिम देखेंगे तो एडवांटेज या सोल्यूशन जो होगा, इस डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट चीज़ है तो उसका सोल्यूशन निकल गया तो उसका ये एंटोनिम हो सकता है, ठीक है। आगे देखेंगे, आगे हमारा वर्ड है पर पर्टिनेंट, ठीक है, पर्टिनेंट। तो पर्टिनेंट का मतलब होता है उपयुक्त या उचित या ठीक ढंग से, ठीक है। तो ये तीनों जो हैं इसके जो हैं मतलब होते हैं। ये क्या एक एडजेक्टिव है और इसका जो सिनोनिम हो सकता है वो होगा रिलेवेंट करना या रिलेवेंट होना किसी चीज़ से, ठीक है। इसको हम अगर आ, सही मतलब में अगर सिनोनिम कहें तो ये रिलेवेंट से सबसे ज़्यादा मैच होगा, ओके। आगे इसका सिनोनिम है अप्रोप्रिएट, रिलेटेड, मटेरियल या मटेरियलिस्टिक जो होता है, मतलब ये उस चीज़ से थोड़ा सा मैच करेगा, ठीक है, या प्रॉपर, ठीक है, ये प्रॉपर है, यहाँ पर प्रॉपर कर लीजिएगा, ठीक है, ये प्रॉपर है इसके, ओके। एंटोनिम जो रहेगा वो इररिलेवेंट, ठीक है, अनरिलेटेड या इन अप्रोप्रिएट, ठीक है।
ठीक है, तो ये रहेंगे। आगे अगला देखेंगे ओवरहेल्मिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है और ये काफ़ी सा काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है। किसी भी एग्ज़ाम में ये कई बार एग्ज़ाम में आया हुआ है और जो न्यूज़पेपर आप रीडिंग करते हैं वो ओवरहेल्मिंग ये वर्ड है वो यूज़ बहुत होता है। यूज़ किस टाइप से होता है, देखिए ये इसका मतलब होता है एक तीव्र भावना, ठीक है, ओके, या फिर जोरदार, जोरदार, जोर, जोर से कोई चीज़ जोर लगाना, ठीक है, किसी चीज़ में, या किसी चीज़ पर फोर्स लगाना या दबाव डालना, ठीक है, हम ओवरहेल्मिंग इसे बोल सकते हैं, ठीक है। अब इसके सिनोनिम होते हैं वास्ट, ठीक है, डिवेस, डिवेस्टेटिंग, ह्यूज, अमेजिंग, स्ट्रॉन्ग या मैसिव। मैसिव मतलब बड़ा, ठीक है। एंटोनिम वही होगा नेग्लिजिबल, ठीक है, इनसफी इन इन इनसफिशियंट या ट्राइबल या फिर पेल पल्टरी, ठीक है, क्या पल्टरी, ओके, ये इसके एंटोनिम होंगे। आगे बढ़ेंगे, आगे अगला जो है वो है हमारा कॉन्सिलेटरी, ठीक है, कॉन्सिलेटरी, ठीक है, इसका मतलब होता है शांत करना, समझौता करना या मैत्रीपूर्ण हो जाना, ठीक है। इन जो है इन बाकी का मतलब क्या होता है इस सब वर्ड का, कॉन्सिलिएटरी, ठीक है। इसको अलग अलग करके पढ़ेंगे तो सबसे सही जो है प्रोनाउंसिएशन आएगा आपका। तो यहाँ पर इसका मतलब होता है पैसिफाइंग, क्या होता है पैसिफाइंग होना, ठीक है, या फिर सिनोनिम में बात करें पैसिफिक, सूथिंग या प्रोग्रेसिव या आयरनिक, ठीक, क्या आयरनिक, ओके। अगला वर्ड है हमारे पास फ्रेटर्निटी, फ्रेटर्निटी, ठीक है। फ्रेटर्निटी आपने बहुत सुना होगा। फ्रेटर्निटी जो होता है वो उसका मतलब होता है भाईचारा, ओके, बिरादरी या इससे मेल खाता हुआ, जो इसमें जो है एग्ज़ाम में कई बार ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है। तो इसका मतलब होता है कंप, इसको अगर हम रिलेट करें भाईचारे से तो इसको कंपनसेशन से हम रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी इसके सिनोनिम होंगे fellowship, okay, brotherhood, king kinship या गोइल्ड, ठीक, गोइल्ड बोल सकते हैं, G U I L D, guild, ठीक है। एंटोनिम आपके वही रहेंगे जो आ, मतलब फ्रेंड है किसी का तो हम इसे बोल सकते हैं <coughs> आ, दुश्मन बोल सकते हैं, ठीक है। आगे अगला जो है क्वेश्चन है वह है हमारा सेक्युलर। तो सेक्युलर कई बार आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। सेक्युलर वर्ड आपने कई बार सुना होगा, बहुत ज़्यादा न्यूज़पेपर में आता है सेक्युलर, ठीक है। तो सेक्युलर का मतलब होता है धर्मनिरपेक्ष, ठीक है, ओके। धर्मनिरपेक्ष होना सुना होगा कई बार आपने। तो धर्मनिरपेक्ष मतलब सिविल होना, ठीक है, या टेम्पोरर टेम्पोरल होना, ठीक है, टेम्पोरल होना, <coughs> सिनोनिम हो गया इसकी। अगर हम एंटोनिम की बात करें तो रिलीजन को मान लेना, होली यानी कि पवित्र चीज़ होना या फिर उसको मान लेना, सेक्रेड होना या स्पिरिचुअल या फिर डिवाइन होना, ठीक है, ये इसका एंटोनिम है। एंटोनिम सबसे इंपॉर्टेंट है, कई बार डिवाइन आता है बहुत जगह, स्पिरिचुअल आपने सुना, बहुत बार रिलीजन सुनते ही रहते हैं, ठीक है, तो आपको ये जो एंटोनिम सिनोनिम ध्यान होना चाहिए इसके। ओके, आगे बढ़ेंगे। और हाँ, एक और इसका एक वर्ड और बता देता हूँ मैं, सेक्युलरिस्टिक। सेक्युलरिस्टिक का मतलब बहुत अलग होता है, धर्मनिरपेक्ष मतलब सेक्युलर, ठीक है, लेकिन सेक्युलरिस्टिक मतलब होता है नास्तिक। क्या? नास्तिक होना, ठीक है, ये नास्तिक होना, ठीक है, भगवान को न मानना। आगे अगला एप्रेसमेंट। एप्रेसमेंट, ठीक है, एप्रेसमेंट मतलब होता है समन, जो समन आता है, मतलब समन जारी करना या मनौती या प्रसाद धन, ठीक है, प्रसाद धन नहीं है, प्रसादन, ठीक है, धन दा है वहाँ पर, ठीक है, ये प्रसादन, प्रसाद धन, ठीक है, ये प्रसादन है। ओके, तो इसका मतलब, इसकी एक्चुअल मीनिंग क्या होती है? देखिए, इसकी मीनिंग होती है सेटिस्फाइंग होना, ठीक है, इजी इजी वे में होना, स्पेसिफिकेशन होना, या हम इसे सूथिंग भी बोल सकते हैं, जो मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। तो ये सारे जो हैं सिनोनिम हैं यहाँ पर जो आपको लिखे हुए हैं, ठीक है। क्वेंचिंग यहाँ पर एक जो है आपको ये ध्यान रखना है, क्वेंचिंग इसका सिनोनिम है, या कॉन्सेंस ठीक है, कॉन्सेंस ये भी इसका क्या है, ये इसका सिनोनिम है। सोलैश, ठीक है, ये भी इसका सिनोनिम है, ये याद रखिएगा, ये ध्यान रखिएगा, ये कभी-कभी एग्जाम में आ जाते हैं। ओके, अगला देखेंगे, अगला बहुत इंटरेस्टिंग है, इंपॉर्टेंट है, एडवेंट। क्या है एडवेंट? एडवेंट का मतलब होता है आना, मतलब क्या, आ जाना, कमिंग, ठीक है, मतलब कमिंग बोलेंगे ना, कमिंग। लेकिन इसका दूसरा मतलब आता है, जैसे कि मतलब कभी ईसा मसीह का अगर हम बोलें, ईसा मसीह का जन्म हुआ, ठीक है, तो हम बोलेंगे इसमें एडवेंट हुआ, यानी ईसा मसीह का दोबारा आगमन हुआ तो एडवेंट कहेंगे या आगमन कहेंगे, ठीक है। तो इसमें वही चीज़ होगी, सिनोनिम है coming, arrive, arrival, approach, entrance, appearance, ठीक है, और एंटोनिम में वही होगा डिपार्चर, ठीक है, यानी जाना, ठीक है, इसका मतलब आना है तो एंटोनिम मतलब जाना होगा, ठीक है। अगला वर्ड है सॉलिड, सॉलिडेरिटी, ठीक है, सॉलिडेरिटी मतलब एकता, ठीक है, क्या, एकता होना, ठीक है, यूनिटी होना, ओके। तो ये एक नाउन है और यूनिटी इसमें लिखा हुआ है, यूनिटी होना यानी हारमोनी होना, सपोर्ट करना, ठीक है, स्टेबिलिटी वहीं पर बने रहना या अकॉर्ड होना, ठीक है। तो ये जो है वर्ड है हमारे, और आज की ये वर्ड हमने देखे जो एडिटोरियल था उसमें से, ठीक है। तो ये एडिटोरियल में से कुछ words जो है मैं ऑलरेडी पूछूंगा आपसे, पता है पिछली वाली वर्ड जो है उसमें से मैंने एक क्वेश्चन पूछा था, लेकिन आज मैं दो पूछूंगा। एक तो हेराल्ड आपसे पूछूंगा, एक पूछूंगा वर्निंग, ठीक है, वर्निंग। तो ये दो क्वेश्चन हैं, दो क्वेश्चन के आपको आंसर देने हैं, कमेंट करने हैं, इसके बारे में पूरा बताना है। इसका सिनोनिम एंटोनिम मतलब क्या है, इसका सिनोनिम एंटोनिम इसका मतलब क्या है, ठीक है। बहुत अच्छे वर्ड हैं दोनों के दोनों, और दोनों के आपको इम्पॉर्टेंट जो है वर्ड ढूंढ के बताने हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर करने हैं, ठीक है। तो thank you for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, और बेल का आइकन दबा लीजिएगा जिससे क्या नोटिफिकेशन जो है आती रहे। और मैं जो है कुछ क्वेश्चन डालता रहता हूँ पर डे, तो उनको ज़रूर अटैम्प्ट करिएगा। जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन डालते रहूँगा तो उनका अटैम्प्ट जरूर करिएगा।